आज सोनी लेकर आए करवाचो देवाली स्पेसल बहुत ही हेल्दी स्वादिश्ट मिठाई जो इसको बनाने के लिए ना गैस की जरूरत ना खोवा ना मावा ना घी फटाफट बनके तयार हो जाए और खाओ तो बस खाते ही जाओ तो बस खाते ही जाओ तो आपका सब्सक्रा करने की जरूरत ना खोवा की न चासनी की और बनके तयार होंगे स्रिफ पांच मिट के अंदर बहुत ही अमेजिंग चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो आज लड़ू बनाने के लिए हमने यहां पर लिया है इसमें क्या इसमें नारियल बुरादा नहीं इसमें इने नारि मेट के से सौनी ने इस गोला को छील के तयार किया है यहादि इसको दिन необ ही चील के तयार कर लिया था और अभी कटिंग करके इसको डाल दिया यहां पर और यहाँ पे लिया है चीनी एक कटोरी चीनी और आदा कटोरी मिल्यक पावडर और आदे से थोड़े जादा आएं काजू तो इन सब चीज़ों को काजू और मुखळी दाने नहीं मुखळी तो एक दो डरिय आшие अच्छा वैसे डालती है उपर से और यह तीनों चीज़ाओं को हम पीश हैंगे पहले अलग अलग ठीक है पीशते हैं इसकी त्योहर क्यों मना और इन काजू को हमने फ्रीज में रख दिया था आदा गंड़े रख सकते हैं इसके क्या होगा पीशते समय यह तेल नहीं चूड़ेंगे काजू हमारे पिश चुक है कि यह नारियल गोला इसको भी अमने फ्रीज के अंदर रख दिया था घंटे के लिए क्योंकि इसके अंदर भी तेल होता है तो इसको भी रुक रुक के मशीन को चलाएंगे विक्सी मशीन को और रुक रुक के चलाते चलाते इसको पीश लेंगे एक दम महीन पाउडर ब कि इतना बारीक है तो अब हम बरतन में डार लेते हैं को हम चीनी को भी पीस लेते हैं तो अब हम बरतन में बड़े से में सब चीजों को डार लेंगे यह काजू और नारील बुरादा और एमिलिक पाउडर और एच जीनी और नारील बुरादा और चीनी ये दोनों को बरावर रखना है और चीज कोई कम ज्यादा हो जाए तो कोई परिशान नहीं अब अच्छे से मिक्स कर देंगे सब चीजों को और अभी हम थोड़ा थोड़ा दूद डालके इसको गूं देंगे आटा की तरह जैसे आटा लगाते हैं जैसे ही हमने यह पर आदा गलास दूद लिया था तो इसमेंसे भी आदा बचा है यानि बड़ा एक चमच लगाए दूद और इसमेंसे अब हम तीन बागों में करेंगे ऐसे बरावर बरावर अब इसमें हम कलर मिलाएंगे यह है मेरूम कलर तो इसको हम इसमें मिलाएंगे करल लेंगे हम इस पर थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे अब अच्छे से मिलाएंगे और एक कलर हमने मिलाक रखती है अब हम लेंगे दूसरा कलर संत्री कलर यह कलर पात अच्छे लाएंगे और इसमें मिलाएंगे हम हरा कलर गिरीन एक तीनो कलर तैयार हो गए तेल कहें छोड़ रहे हैं अब हम इसमें से बनाएंगे गोलियां चोटी चोटी गोलियां और अब हम बनाएंगे गोली गोल गोल कर दो अब हम इससे थुड़ा बढ़ा बनाएंगे ऐसे एक एसे पूरी सी वेल कि हम ऐसे आथ हो से भी लें अगर किसी अब इसको इसमें बंद कर देते हैं और यह बन गया है ऐसे चारो तरफ से बंद कर देखे इसको अब फिर से गोल कर दो एक पेडा लेंगे और ऐसे दवा के हाथ से पूड़ी बनाके सबको ऐसे ही बनाना है और यह रखेंगे पेड़े को और इस तरीके से डवा देना है यह बन गया चारो तरफ से डख देखे गोल फिर से कर देना बन गया बिल्कुल आसान तरीका है और इस कलर में से भी हम छोटी-छोटी गोलियां तोड़ाएंगे कितने हो गये चार कट से फिर से गोले बनाएंगे और इसकी पूरी बना लेगे व कि कि अई रखें और इसको अब यवाले गोले को इसके अंदर रखेंगे थोड़ा बड़ा करते हैं बड़ा कैं प्ली है इसके अंदर अब इसको भर देने कि यह रह जाएगा तो कुछ नहीं है थोड़ा बहुत और यह देखिए कितने सुन्दर सुन्दर लड्डू बनके तैयार हो गए लड्डू तो सौनी ने इतने बड़े बनाए हैं कि एक लड्डू से जिक जाओगे टरा टर्ण हो जाओगी है है कितना बड़ा बनाती हूं कैसी और यह लड्डू बन चुके हैं इतना निकला है नारील का तेल तेल ऑगा है और अभी को करते हैं तो हम लगाते हैं चांदी वर्क और अपने सांझ से व में कर सकते हैं कोई दिक्कतर। असलady बात नहीं है तो खाने के लिए उजलाते हैं मैं यह चीड कुल के बोलता हूं हम तो दिखाने के लिया और चुछत करने हो यह एकन के ऐसे रखला के youtubers आगा सब्सक्राइब वेड़ोगा बना लूट यह वाला तरीका सही लगाने का रुख जब मैं लगाता हूं जैसे यह है कागज एक लड़ू लेंगे और ऐसे रखेंगे और ऐसे गुमा देंगे ठीक यह चिप गया एक दम अच्छे से कि अच्छे से डेकोरेट हो चुके यह देखिए कितने शुंदर लग रहे हैं तो अभी हम इसको पंखे के अवा में या फिरीज में रख देते हैं और वैसे तो अधा गंटे बाद देखेंगे नहीं तो सुबह देंगे तो सुख जाए तो सुबह नास्ता में देंगे सभी को अभी इसको हम रख देते हैं दोस्तों और अभी हमने इनको फिरीज में से निकाल लिया है आदा गंटे के लिए रख सकते हैं बस या फिर पंखे की अवा में रख दीचिए थोड़े अस मतलब जो तेल हो थोड़ा सूख सजाता है टाइट सा हो जाता है तो अभी इसको कट करते हैं क्कुर्टिण करते समय बस ध्यान देना है थोड़ा अच्छा अजिएन कर लें हो तना ही अच्छा लगे और एक दम इसको पूरा न करे है अभी ये पहला वाला पीस में कटिंग के तो पूरा कटिंग कर दिया इसको इसकी में से यह गिर गया लेकिन कोई दिक्गत नहीं ये भी हमको दिखाना है कि अंदर से देखने में कितना सुन्दर लग रहा है ये तो सभी को हम इसी प्रकार से कटिंग करेंगे और ये देखो कितना सुन्दर लग रहा है न और काडने में भी पता चल रहा हुआ आपको कितनी परफेक्ट हमारे यह मिठाई बनके तैयार हुई है और कलर तो इसके यह से निखर के आएंगे चलिए उजाले में चलते हैं यह देखो बहुत ही अमेजिंग देखते ही खाने को मन कर जाएं दोस्तों हमारी रेसेपी आप सभी को अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा और इनको अभी हम टेस्ट करवाते हैं चलिए अम्मा जी को टेस्ट करवाते हैं टेस्ट करूं मिठाई यह लाल पीली हरी गुलावी अमरुदर किसी फाकत नहीं हमारा हम देखा लेंगे को दिक्कत दनाने हैं आप स्वाद देख लो भाई खाए उतनों तुम्हाई का जी लाएं सब और सबने के लिए रखी है और तो बच्छी स्कूल से आजाएंगे जब बताएंगे कैसी लग रह देवाली पर बनाएंगे दोस्तों बहुत ही कम समय में करवा चौत के लिए बनाएंगे हैं दोस्तों आपने देखा कि मठाई कितनी बढ़िया बनी है बहुत ही कम समय में कोई ज्यादा आलतू-फालतू खर्चा नहीं और रही रिभीउ की बात तो अभी बच्चे गई जब इस्कूल से आ जाएंगे तो बच्चों का भी रिव्यू लेंगे ममी पापा सभी को जब एक एक पीस खाएंगे तो वह अपना रिव्यू देंगे कि उनको कैसी लगी स्वाद में तो यह सब देखने को मिलेगा आपको सौनी दर्मेंदर ब्लॉग यूटूब चैनल प यह बताइए कि आपको आज की हमारी रेसेपी कैसी लेगी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें कल पर में नई वीडियो में जब तक लिए राम राम दूसलाम जैहिंद बंदे मातरम